गुड मॉर्निंग क्लास नाइन क्लास नाइन बच्चे आज यसी जो ये टॉपिक कर जा रहे हैं और टॉपिक है साथ कुल चैप्टर नुबर फोर लीनियर इक्वेशन इन टू वैरियेबल चैप्टर नुबर फोर है बच्चे ये चैप्टर जिड़ा है बहुत ही असान भी है और इंपोर्टन भी है त्याना देखो बच्चे लीनियर इक्वेशन तुसी वन वैरियेबल क्लास एड तक कार चुके हो consider the equation like this 2x plus 5 is equal to 0 एक बहुत ही simple equation है जिदा solution है x is equal to minus 5 by 2 अग्या तो नुब पता है किस तरह आया किस तरह आया जो तुभी 5 न उद्दल है जो कि हाना तो अग्या तो नुब पता है कि नुब गी ता गया है यह नुब गया 5 न उद्दल है minus 5 और 2 इदे राद नीचे आगे डिवाइड हो गया minus 5 by 2 clear so this is a solution तो किसे भी solution नुब आसी line दोते रिपरेजंट कार साकते है एक मैं एक line लई है this is a integer line sorry real line real number ने सारे दोते so 0 लेके इदर positive और इदर negative number तो minus 2 दे विच कार आएगा minus 5 by 2 so इस तरीके दिना आल linear equation दे किसे भी solution नुब आसी real line दोते represent कार साकते है जिसना आया point represent कार रहा minus 5 by 2 ठीका बच्चे उस तो बाद आया दिया बच्चे क्योंकि आसी deal करना मां linear equation 2 variable दे ना अना so linear equation 2 variable दा मनलब like this this is a actually a form form of linear equation 2 variable जदा हुई तार एक linear equation 2 variable दे ना आएगी वो हमेशा f ओम दे बच्च होएगी ax by plus c clear इत्थे जो था नूँ a b c दिख दे पे ना ऐसारे दोनों सारे की ने real number ने ठीक है these are a b c are constant and real number clear हमेशा याद रखना है यह दे बच्च जड़ा a a की कहा है a नूँ कसी कमांगे coefficient of a रिड़ा गा ओकी कहा coefficient of x ठीक है a is coefficient of x b की दिन आला है y दिन आला है बिलकुल हना multiply दिन आला है which हो रहा है दोनों so b is a coefficient of y clear एगल याद रखने and c is a purely constant number so ax plus by plus c is equal to 0 this is a very important form of linear equation to variable जोदो भी कोई linear equation दो variable देवेच होएगी वो ax plus by plus c दी form देवेच होएगी और a और b are not both 0 दोनों कठे 0 नहीं हो सकदे a या b दोनों कठे 0 नहीं हो सकदे ठीक है are not 0 both together okay so consider कर देए आप एक एक एक्वेशन consider कीती 2x plus 3y is equal to 4.37 असी नूँ ऐ वाली form देवेच मिलाना है 2x plus 3y is equal to 4.37 यह जो एक्जाम्पल है बच्चे एक्जाम्पल नम्पर 1 है पे नम्बर 67 ते यह वेचो कह रहा है कि s equation नूँ 2 variable equation नूँ अप ए वाली form देच मिलाना ax plus by plus c वाली form देच मिलाना सब तो पहलो ते की करना है तुसी सारिया जो terms ने वो left side दे ला आ रही है ठीक है हूँ 2x plus 3y लेft side दो ते पहा है ना right side दे की का है 4.37 तो सारिया चिंजा पहलो तुसी left side दे ला गया हो so 4.37 लेft side दे ला गया हम आगे इदर positive उदर आके negative इदर 0 हो गया so तड़ा पहला गाम की होएगा right side दे equal to 0 करना जिस तरह क्योंकि जड़ी तड़ को general form है और which is equal to 0 है ना so इसे तरह तुसी इदर आपा 0 का लिया खुँत यह देह ना a दी जगता दो की है b दी जगता दो की है और c दी जगता दो की है ठीक है so check कर दिया है x देनाल a c x देनाल की सी a क्योंकि a is a coefficient of x so इत्त है x दा coefficient की है इत्त है x दा coefficient है 2 तो मैं लिखांगा a दी जगता सी 2 हा जी बच्चे y b is a coefficient of y ठीक है उन्हें थे b दी जगता की है 3 b दी जगता आ गया 3 c दिएगा बच्चे की है c दिएगा है c दिएगा है की है बच्चे c दिएगा minus 4.37 बच्चे sin 10 हमें ज़्या दखना है sin negative है तो नाल negative भी लिखना है क्योंकि 4 एसे थे positive है ठीक है so minus एसे थे एक extra 4.37 so this is how to compare हो देखो असी फिर एक और equation नों consider कर दें इन्हों में आसी compare करना है ax plus by plus c is equal to 0 ठीक है बच्चे so इन्हों compare करना वासे सब तो पहलो मैंगी करना right side करना है 0 बनाना है तो कि भी बनेगा x minus 4 इन्हों उद्दर लाया हो बच्चे की आ गया minus android of 3 y is equal to 0 ठीक है जी right side दे 0 अन गया हूँ न अपने को पहला की हुंदा है पहलो x हुंदा है फिर y हुंदा है फिर constant हुंदा है इन्हों आप फिर इन्हों फदर आपा लिख सा दे एक्स माइनस स्केरड़ ओफ 3 अंड़ ओफ 3 y minus 4 is equal to 0 4 न उद्दर कर लो माइनस माइनस 4 उद्दे का लिया एरी जगा ते इन्हों इरी जगा कर लिया कोई फरग नहीं पहलेगा साइन भी चेंई होंगे क्योंकि दोनों एकको साइड तीया कई वर्य बच्छ बच्चे कर दिने एक साइड चेंज कर लग्या जिधो आपउख दे विच्चे को साइड तो एकर डो ते एक साइड चेंज कर ले था टोट्य जू जबहुत अटे शिफ निए जीर वाली एक सिंट है ऑप्टाय कोई निया थे मैं तो इस एकल ना घया हाज राजी बीचम की होएगा बच्चे अंडुरण 23 माइनस की अंडुरण ओफ 3 हो ज़िए किसी रख सीकी होएगा माइनस पूर ठीक है कि बस इनना के काम कोई ओखानी है बहुत ही असान है सिर्फ तरही कंपेर करना है जा इक्वेशन बना के लिखनी है ठीक है इस तरह दे कोशन तुसी एक्सोसाइज 4.1 दे विच करने है उस तो बाद असी बच्चे कहल करिए एक होर इने विच इंपॉर्टन जिड़ा तानों को चीह लिखी जान दी है कि कई वारी सानू प्लेखा प्याजन दा कि शायद असी हार एक्वेशन नूँ टू वैरीवल फॉर्म दे विच नहीं लिख था दे जिवें एक्स इस इकल टू माइनस फाइव है उन्तानू क्या गया कि इन्नू लिखो एक्स प्लस बी य प्लस सी फॉर्म दे व वर्ड करना है तो ओटोमेटिकली बच्चे रमाइन दे विच एपले खाप हैं जन्दा कि यहाद वन वैरीवल है यहाद वन वैरीवल है ते यहाद टू वैरीवल है तो इन्नू मैं इस फॉर्म दे विच किमी रिशादा है अगर बच्चे डैफिनेशन दे विच आओगे तो अनुद्धि मैं लिखिया असी ए एंड बी आर नोट बोथ जीरो क्लियर जिड़े ए और बी यह दोनों 0 कठे नहीं हो सकते कठे जीरो नहीं हो सकते एक टैम दे जीरो हो जूर सकता है ठीक है सब तो बिलो थे चलो तुछी मैं एथे कार्या तो अनू अपने आपी समय ल बन गया बच्चे राइट साट थे 0 बन गया कि नूँ मैसरा लिख साथ था एक्स देना लकुष निलगा वान लगा लिया प्लस वाई अपने को लो लिख लिया वाई दग जीरो गा लिया प्लस 5 इस एक्वल टू जीरो क्यों बच्चे एए फों बन गी यस बन गी क्योंकि जीरो अगर कोफिजेंट है किसे था भी उन्हें उन्हें कोई मतलब नहींगा ऐसारी टर्म जीरो ही है तो लिखिया मैं एक्चली नाला है एस पर देफिनेशन ए और बी नोड आर नोड बोस जीरो दोनों जीरो कठे नहीं हो सकते तो गैदरो जीरो नहीं हो सकते दोना जीर सब्सक्राइब नहीं कार सेंट है सब्सक्राइब कर्लाएब दोनों कठे जीरो नहीं लोड आर लिख सगदें नहीं को अचीजीरो अच्छे नहीं इंद लिख सा जया है ना सब्सक्राइब में एक्स अंधियाल आएब तो गंपलेट एक्ससाइज 4.1 so thank you very much I hope कि तानू ऐसा में लगी होएगी बहुत ही easy concept है बस उसी general form ax plus b y plus c is equal to z याद रखनी है this is the general form इस तो बाद इन्हों अपा graphically भी देखांगे कि अपा graphically कि में करना है solution कि में निकालने है काफी कोशे एदे बिच हेगा so वो अपा next lecture दिस्कूस करांगे so thank you very much